खमा घणी friends, welcome back to Swad और Sehat. आज स्वाद और सेहत में मैं आप लोगों के लिए गोभी की एक ऐसी सब्जी लेकर के आई हूँ जो एकदम हटके है, एकदम अलग है और एकदम यूनिक है, क्योंकि इससे पहले आपने youtube पर कहीं भी ऐसी सब्जी नहीं देखी होगी और शायद आपने ऐसी सब्जी कभी बनाई भी नहीं होगी। और ये फ्रेंड्स सब्जी जो है ये बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये जो सब्जी है इसको बोलते हैं आखा मसाले की सब्जी। तो किस तरीके से ये सब्जी बनाई जाती है चलिए मैं आपको बताती हूँ। तो सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम फूल गोभी ली है। गोभी को आप थोड़ी देर के लिए गुनगुने पानी में डिप करके छोड़ दें। पानी में थोड़ा सा एक चम्मच के आसपास आप नमक डाल दें, पानी हल्का सा गुनगुना कर लें और उसके अंदर गोभी को लगभग 8-10 मिनट के लिए छोड़ दें, ताकि अगर गोभी में कोई कीड़ा वगैरह होता है तो वो निकल जाता है और गोभी एकदम साफ़ हो जाती है। और फिर उसको आप ठंडे पानी से अच्छे से धो लें। तो गोभी को मैंने साफ़ कर लिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे, जिस भी कढ़ाई में आप सब्जी बनाने जा रहे हैं वो कढ़ाई ले लें और गोभी को कढ़ाई के अंदर डायरेक्ट डाल दें। ये जो सब्जी है ये बनाने में बहुत ही आसान है, आप देखिए कितनी आसानी से ये सब्जी बनती है। अब इस गोभी के अंदर हम डाल देंगे 4-5 लौंग, 7-8 इसके अंदर काली मिर्च ऐड कर देंगे, एक बड़ी इलायची डालेंगे, साथ ही तेज़पत्ता और दालचीनी का टुकड़ा इसके अंदर डाल देंगे, एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे, एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सौंफ, नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से, 10-12 कली इसके अंदर लहसुन की डाल देंगे। साबुत लहसुन डालना है, इसके अंदर सारे जो मसाले हैं वो साबुत ही डलेंगे, पिसा हुआ कोई भी मसाला नहीं डालना है इसमें। और साथ ही देखिए मैंने यहाँ पर 8-10 लाल मिर्च ली थी, उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने तोड़ लिया है और ये जो लाल मिर्च है इसको भी हम गोभी के अंदर डाल देंगे। अब इसमें हम एक लेडल फुल देसी घी डालेंगे। यहाँ पर ध्यान दें इस सब्जी के अंदर तेल नहीं डलता है, इसमें घी ही डलता है। तो जिस चम्मच से हम सब्जी बनाया करते हैं अक्सर अपने घरों में, वो चम्मच भर के हमें इसके अंदर देसी घी की डाल देनी है। और साथ ही इसके अंदर 2 बड़े चम्मच हम डाल देंगे दही। जिस चम्मच से हमने घी डाला था उसी चम्मच से मैंने इसमें दही ऐड कर दिया है। अब सभी मसालों को हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ आप देखिए सारे मसाले जो हैं इसके अंदर हम साबुत डालेंगे, पिसा हुआ मसाला कोई भी मैंने यूज़ नहीं किया है। और सभी मसालों को मैंने एक साथ गोभी के अंदर डाल दिया है। सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें और बस अब इस कढ़ाई को हमें चढ़ा देना है गैस के ऊपर।
और गैस की फ्लेम को आप लो टू मीडियम करें और धीमी धीमी आंच पर सब्जी को पकने दें। इस टाइम में आप अपना कोई भी काम कर सकते हैं। ये सब्जी बस इसका जो सारा मसाला था हमने सब्जी के अंदर डाल दिया है। अब सब्जी का सिर्फ पकने का काम है। तो देखिए बहुत ही आसान है ये सब्जी, सारे मसाले हमने इसमें एक साथ डाले हैं और बस अब धीमी धीमी आंच पर आप इसको पकने दें, ढक्कन लगा दें और बीच बीच में इसको चलाते रहें ताकि ये तले में चिपके नहीं। वैसे इसमें अच्छा खासा घी और दही हमने डाला है। गैस की फ्लेम को हम लो मीडियम रखेंगे तो ये चिपकती भी नहीं है। तो बस मैं इसको अभी ढक्कन लगा देती हूँ और बस धीमी धीमी आंच पर मैं इसको पकाऊंगी। बीच बीच में सब्जी को चेक करते रहें, इसको थोड़ा सा हिला दें ताकि जो गोभी है वो बिल्कुल अच्छे से पक जाए। और जैसे जैसे ये सब्जी पकने लगती है इसका जो अरोमा है वो पूरे घर में फैल जाता है, आपका पूरा किचन इसके अरोमा से महक उठेगा। ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, साथ ही इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है सब्जी के अंदर। तो जैसे ही आपके घर में ये पकेगी आपके पूरे घर वाले इसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगेंगे कि आज घर में क्या बन रहा है। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि आप एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, ये मस्ट ट्राई रेसिपी है, बहुत पसंद आती है घर में सबको। तो सब्जी पर फिर से ढक्कन लगा देते हैं और थोड़ी देर के लिए इसको और कुक करेंगे। तो यहाँ देखिए सब्जी को मैंने लगभग 10-12 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर कुक कर लिया है। और यहाँ पर आप चेक कर लें गोभी को तोड़ करके एकदम सॉफ्ट हो गई हो गोभी। तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर दें। यहाँ पर देखिए गोभी एकदम सॉफ्ट हो चुकी है, बिल्कुल ईजिली ये टूट रही है। तो सब्जी हमारी जो है वो पक करके तैयार हो गई है। तो गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पर बंद कर दूँगी। और ये देखिए कितनी आसानी से सब्जी बन करके तैयार हो गई है। लास्ट में आप इसको हरे धनिए से गार्निश कर दें। इस सब्जी को आखा मसाले की सब्जी बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर जो सारे मसाले हम ऐड करते हैं वो साबुत ही होते हैं और हमारे यहाँ राजस्थानी में साबुत को कहते हैं आखा, तो इसीलिए इसको आखा मसाले की सब्जी बोला जाता है। आप इस सब्जी को स्नैक्स के तौर पर भी सर्व कर सकते हैं, बिना चपाती के आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि ऐसे ही खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको ये सब्जी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। मेरी गारंटी है आपको बहुत पसंद आएगी। मेरे घर में ये सबको बहुत पसंद आती है, मुझे स्पेशली ये सब्ज़ी बहुत पसंद है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर देना और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे, तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.